नमस्कार, आप देख रहे हैं HR NEWS. मैं मोहनलाल आपके लिए लेकर के आया हूं बड़ी खबर। जी हां, HR NEWS जो खबरें दिखाता है, किस तरीके से उन खबरों का असर होता है, एक बार फिर इसकी बानगी देखने को मिली है। आपको बता दें, रेवाड़ी के अंदर लगातार निजी अस्पताल निजी अस्पतालों को लेकर के मामला उठ रहा था कि किस तरीके से निजी हॉस्पिटल जो है मनमानी कर रहे हैं, कोविड इलाज के नाम पर मरीजों को लूट रहे हैं। इसको लेकर के बड़ी कार्रवाई हुई है। आपको पिछले दिनों हमने दिखाया था कि स्वास्थ्य विभाग ने दो हॉस्पिटलों में कार्रवाई की है और उस कार्रवाई का आज परिणाम भी सामने आ गया है। जी हां, आपको बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने दो हॉस्पिटलों में कार्रवाई की थी, उसको लेकर के जिला उपायुक्त का डंडा चल गया है। जी हां, जो इन दोनों हॉस्पिटलों को कारण बताओ नोटिस दिया गया था और जो जवाब दिया गया उसको लेकर के स्वास्थ्य विभाग जरा भी संतुष्ट नहीं है और उसी पर जिला उपायुक्त ने अपनी कार्रवाई कर दी है। जी हां, आपको बता दें, रेवाड़ी का कैप्टन नंदलाल हॉस्पिटल और धारूहेड़ा का मेडी होम हॉस्पिटल, ये दो हॉस्पिटल हैं जिनको लेकर के बार बार शिकायतें आ रही थी कि ये दोनों हॉस्पिटल इलाज के नाम पर किस तरीके से मरीजों को लूट रहे हैं, एक एक दिन का पचास पचास हजार रुपए वसूल कर रहे हैं, ना इन हॉस्पिटलों में कोई सुविधा है। लगातार हमने आपको लाइव दिखाई थी तस्वीरें परसों भी, और डिबेट में भी हमने ये मुद्दा उठाया था। HR NEWS में जो डिबेट हुई थी स्वयं जो कि किस तरीके से ये हॉस्पिटल मनमानी कर रहे हैं, उसको लेकर के आज बड़ी कार्रवाई जिला उपायुक्त ने की है और अपना जो बताएं आपको डंडा चला दिया है। इन दोनों हॉस्पिटलों को जो है डी नोटिफाई कर दिया है कि अब तक जो ये पैनल में थे कि कोविड का इलाज कर सकते हैं, अब इन पर प्रतिबंध लगा दिया है, ये उस पैनल में नहीं है, कोविड का इलाज नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, कोविड का इलाज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लगातार इस हॉस्पिटल को लेकर के आपको बताया कैप्टन नंदलाल हॉस्पिटल को लेकर के बार बार यानी कि जो है आवाजें उठ रही थी, परेशान हो रहे थे मरीज, बार बार पुलिस छावनी में ये हॉस्पिटल तब्दील हो रहा था, बार बार जो जो मरीज आ रहे थे इस हॉस्पिटल को लेकर के लगातार शिकायतें आ रही थी। हमने परसों आपको लगातार दिखाया था किस तरीके से इस हॉस्पिटल में इलाज के नाम पर लोगों के जीवन से खिलवाड़ किया जा रहा है, किस तरीके से लोग बिलख रहे थे, रो रहे थे, उनको पर्चियां नहीं मिल रही थी, किस तरीके से प्लेन कागज पर पर्ची बना करके इनको बिल दिया जा रहा था, वो तमाम चीजें हमने दिखाई थी। जो हॉस्पिटल के डॉक्टर है उनका भी हमने आपको बयान सुनाया था, किस तरीके से हॉस्पिटल का जो है डॉक्टर जो संचालक है वो किस तरीके से अपनी सफाई पेश कर रहे थे। आखिर हार कर प्रशासन ने अब जो जो कार्रवाई की है उसको लेकर के शहर भर में चारों तरफ खुशी की लहर है कि किस तरीके से जो इस डॉक्टर को जो है जिला उपायुक्त रेवाड़ी यशेंद्र सिंह ने डी नोटिफाई किया इस हॉस्पिटल को। एक धारूहेड़ा का हॉस्पिटल है मेडी होम और कैप्टन नंदलाल हॉस्पिटल, ये दो हॉस्पिटल हैं जो कोविड के नाम पर यानी कि सरकार और प्रशासन की छवि को धूमिल कर रहे थे, क्योंकि शासन प्रशासन बार बार कह रहा है कि इलाज के नाम पर किसी तरह की कोताही नहीं बरती जाएगी, लूट खसोट को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, लेकिन ये हॉस्पिटल बार बार यानी कि इन लोगों की शिकायतें आ रही थी, उसी को लेकर के स्वास्थ्य विभाग ने कार्रवाई की थी। तो आपको बता दें, ये बड़ी खबर रेवाड़ी से HR NEWS दे रहा है और HR NEWS की खबर का एक बार फिर बड़ा असर हुआ है, क्योंकि बार बार हम इस चीज को उठा रहे थे कि किस तरीके से इलाज के नाम पर लोगों को लूटा जा रहा है, उनका सीधा सीधा कहीं जेबों पर डाका डाला जा रहा है, पचास पचास हजार रुपए रोज का वसूल किया जा रहा है। तो उसको लेकर के जिला उपायुक्त ने अपना सख्त जो है निर्देश दिया है, डंडा चला दिया है, अपना कार्रवाई सीधी कर दी है। और स्वास्थ्य विभाग को जो इन्होंने जो, जो कारण बताओ नोटिस दिया था स्वास्थ्य विभाग ने इन दो हॉस्पिटलों को जो जवाब दिया गया उससे यानी कि स्वास्थ्य विभाग जरा भी संतुष्ट नहीं हुआ। और जो है कोविड काल में जो कालाबाजारी वह अस्पतालों ने जो लूट को लेकर के एक्शन में डीसी मोड पे नजर आए, जिला उपायुक्त नजर आए हैं एक्शन मोड में, ये कहीं ना कहीं सराहनीय कदम है। और रेवाड़ी जिला उपायुक्त ने बता दिया है एक बार कि डंडा चला करके कि किसी भी जो कोताही जो करेगा उसको किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये दो हॉस्पिटल इसकी बानगी है जिन्हें डी नोटिफाई किया गया है, यानी कि अब ये दोनों हॉस्पिटल इलाज नहीं कर पाएंगे कोविड का। ये आपको HR NEWS ने बड़ी खबर दी। फिलहाल इतना ही, फिर आपको इसका अगला अपडेट देंगे, क्योंकि जो लोग प्रताड़ित हुए हैं, जो लोग परेशान हुए हैं, उनसे भी आपकी सीधी मुलाकात कराएंगे तुरंत, किस तरीके से कि इन हॉस्पिटलों ने कोहराम मचा रखा था, किस तरीके से लोगों को लूटा था, किस तरीके से लोगों को तंग किया जा रहा था इलाज के नाम पर, वो भी हम आपको सीधी बानगी एक बार फिर दिखाएंगे। फिलहाल इतना ही, फिर आते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।